फाइनली जिस चीज का आप सब को इंतजार था वो अब इस शो में होने को है जी हम बात कर रही है स्टापलस पर टलिकास्ट रोने वाला टीवी सीरियल ये है चाहते की कहाने के जिसमें अब रेवति को फाइनली पता चल चुका है कि उसके बेटे का खून रुदराक्ष ने नहीं बलकि उसी के पती राकेश ने किया था यान कि रुदराक्ष के उपर जो भी देव के खून के इलजाम लगे थे उससे वो बाइसद बरी होते हुए आपको बहुत जल नजर आने वाला है यह आप कहेच सकते हैं आपकी सच की हुई है जीत worst की हुई है हार विए तरीके से राकेश का सच सब के सामने आ चुका है जिस तरीके से उसने देव को बीना सोचे समझे मौत के घाट उतार दिया ठीक उसी तरह रुदराक्ष के साथ में जितनी भी यहाँ रेपती ने जात्तियां की थी उसका हिसाब यहाँ प्रशा लेने वाली है गिनकिन कर राकेश थे और उसको एक्सपोस करते हुए यहाँ पर नजर आएगी यहाँ पर रुद्राक्ष जैसे ही गर पहुँचेगा वैसे ही रुखी अपने रुद्रु रॉक्स्टार खुराना को यान की अपने लाल टमाटे को गले लगाने वाली है और काफी जादा उसे मिस करने की बाद भी कहती हुई नजर आएगी इतना ही नहीं यहाँ पर रुखी जैसे ही रुद्राक्ष को देखेगी उसके खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और एक बार फिर से सब कुछ ठीक हो जाएगा और सभी लोग एक बार पहली की तरह ही यहाँ पर रहते हुई नजर आएंगे यहाँ पर साराश के दिमाग में जो भी देव से जुड़े टेंशन थी कि उसके हाटों देव का खुण हुआ है साराश पी एकदम आपको नॉर्मल नजर आएगा क्योंकि आप साराश को भी समझा जाएगा कि उसने कोई गलति की ही नहीं और अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि रूही और साराश मिलकर रुदराक्ष की शादी की बात करने वाले हैं जिसके बात में रुदराक्ष और प्रिशा के बीच के जो गलत फेहमिया हैं वो भी दूर हो जाएगी और हो भी क्यों ना जितने बड़ी मुश्किल में रुदराक्ष था उसमें प्रिशा ने उसका साथ नहीं छोड़ा और इसलिए रुदराक्ष तो समझा जाएगा कि प्रिशा ने इतने सालों पहले जो से सच छपाया था वो कोई कारण के वज़त से ही छपाया होगा अदवाइस प्रिशा उससे इतना प्यार करती है कि इतन अपडेट्स के लिए चानल को सब्सक्राइब करने वीडियो को लाइक शेय करना ना फुलें